जैम आता दी दोस्तों आपका हमारे चनल पर एक बार फिर से स्वागत है आज हम चलने वाले सेडी साइज सेडी साइज चलके हम देखेंगे सेडी में रुखने की क्या वस्ता है सेडी में खाने पीने की क्या वस्ता है और कौन सा सही तरीका रहेगा सेडी जाने के बाद दर् लोड होते रहते हैं सेडी जाने वाले अधिकतं भग बाई ट्रेशीर जाते हैं सेडी जाने के लिए मुखी तौर पर पर ठीज़े सल जाने के लिए स्थांगार जिसकी दूरी स्थी मंदर से 5-30 क्लिमेटर के आसपास किये दूसरा है कोपरगा जिसकी दूरी नासिक रोड अगर आप यहीं नासिक रोड रेल्वे स्टेशन से टैक्सी बुक करके लिए जाना चाहते हैं प्राइबेट टैक्सी तो यहां को दो हजार रुपे में नासिक रोड से सीडी के लिए ड्रॉपिंग टैक्सी मिल जाती है अगर आप सेडी जाने के बाद वापस साते हैं तो रहन दोड़ाइगंटे में दर्शन करने के बाद तो इसका चार्ज आपको तीन हजाव रुपे के आसपास देना पड़ेगा यह है नासिक रोड रेल्वे स्टेशन के बाहर बना हुआ टैक्सी स्टेंड यहीं से आप अपनी टैक्सी की बुकिंग करा सकते हैं हम लोग अपनी यात्रा नासिक रोड से स्रीडी के लिए बस से करने वाले बस का जो किराया हम दोको बताएगा वह दोस्तों अस्यूपर पर परसनी साथ से तो भी हमारी बस आचुकी पीछे देख सकते हैं आप एक चाम में लोग करीब साथ से पैंसाट लोग है इसलिए हम हम लोग बस में बैठ चुके हैं और चलते हैं सेडी के लिए सेडी का जो हमारा सफर होने हमें लगबक दो घंटे का हूग क्योंकि 90 किलोमेटर की डिस्टंस है यहां से तो आप से शीरे आप से मिलते हैं सेडी पहुचने के बार के हैं अब हम पहुच चुके है सेडी और य यहाँ पे आने वाले सभी भक्तों के लिए बहुत कम पैसे में रूम अविलिबल कराए गाते हैं तो अभी हम लोग पहुच चुके हैं सेडी साई आस्रम हम लोग लगबग एक बज़े के आसपास चले थे और के 2 गंटे में हम लोगफ पहुच चैने सेडी साई आस्रम यहींप हम लोग नायट इस्के करेंगे देखते हैं यहां पर रूम की क्या वस्त है बिसिकली यह सेडी साई आस्रम साई बाबा ट्रेस्ट दौरा संचाली थी एक होटल है जहां पर आपको रूम मिलता है तो चलके रूम देखते हैं आस्रम में अंदर जाके पता किया तो पता चला यहां पर हर प्रकार के रूम अविलेबल हो जाते इसी रूम, नौन एसी रूम, पांच लोग के लिए रूम, साथ आछ लोग के रूम तो हम लोग टोटल चार लोग थे इसलिए हमने एक चार बिट का रूम ले लिया है जिसकी कौश्ट हमको 2500 रूपए देनी पड़ेगी पर नाइट के हिसाब से तो अभी हम लोग चलते हैं अपने रूम पे यह है सेडी साई आस्रम का हमारा रूम जो की बिलकुल साब सुत्रा यहाँ पे जितने भी रूम आपको देखने को मिलेंगे सब भी बिलकुल साब सुत्रियों की यहाँ पे सुबे शाम बराबर सफाई की जाती है किसी भी प्रकारी के अंदिगे आपको देखने को नहीं मिले तो अभी हम लोग यहां पर फ्रेसोल होते हैं त्यार होते हैं फिर चलते हैं सेड़ी साइं मंदिर में शाइं बाबा के दर्शन करने अभी हम हो चुके हैं ready और चल रहे हैं से डी साही मंदर दर्शन करने अब जब से डी साही आसला में रूपते हैं तो दो तरेके से मंदर तक जा सकते हैं एक तो यहाँ से निसुल के बस चलती है जो कि आपको मंदर तक drop कर देती है दूसरा मंदरी के बाहर आटो आपको मिल जाता है जो 10-10 रुपई लेते हैं और आपको मंदर तक छोड़ देते हैं तो अभी हम चलते हैं दर्शन करने तो हम लोग भी फ्री बस सेवा सही मंदर तक जाने वाले यहां से मंदर की दोरी मातर एक किलोमेटर के आसपास है लेकिन यहां पर लाइन लगनी पड़ती है थोड़ी सी क्योंकि एक बस आती है और एक चली जाती है तो थोड़ी सी लाइन लग जाती है तो अभी हम लोग लाइक में लग चुके हैं बस में बैठते हैं और सीधे मिलते हैं आप से सीड़ी साही मंदिर के बाहर अब हम पहुत चुके हैं साइम मंदिर, साइम मंदिर में पहुचने के बाद जानकारी हुई, यहां पे दो तरह से भक्तों के दर्शन कराया जाते हैं, एक तो व्याइपी दर्शन होते हैं, जिसके लिए आपको 25 रुपे की परची कटानी होती, एक निशुल्क दर्शन होते जो की साधारान भक्तों के लिए होते हैं, यह आपको फ्री में कराया जाते हैं, तो अभी हम लोग चलते हैं, पहले परची कटा लेते हैं, अगर आप स्पेशल दर्शन करना चाहते हैं, तो इसके लिए गेट नमबर एक से आपको परची कटानी पड़ेगी, और अगर साधारान दर्शन करते हैं, तो इसके लिए आपको देड़ से दो घंटे की लंबी लाइन लगनी पड़ती, और कभी-कभी पैड दर्शन में बहुत ज्यादा लगी लाइन हो जाती, तो आदे से गंटे इसमें भी समय लग जाता है, तो सबसे पहले चलके हम अपनी अगर आप फ्री में दर्शन करना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको अलग अपना बायोमेट्रिक करवाना पड़ेगा, तो हम लोग फ्री वाले चलके दर्शन करेंगा, तो चल रहे हैं बायोमेट्रिक करवाने, तभी हम लोग का रजिस्टीरिशन पास जो क्यों मिल चु हैं, पस उस पर वैस्टन दे भी ट्रस्ट होता है, और इस पर है सिरी सेडी साइबाबा ट्रस्ट, तो हम लोग कुछ चलके लगना है लाइन, तो आधे से घंटे हम लोग के दर्शन हो जाएंगे, कैमरा अंदर नहीं ले जा सकते हैं, तो अंदर का कुछ भी हम आपको नही मार्केट भी बनी हुई, जहां से आप अपनी मन पसंद चीजी खरी सकते हैं, और यहां से अंदर ले जाने के लिए प्रशाद भी खरीज सकते, लेकिन इस समय अंदर प्रशाद ले जाने नहीं दिया जा रहा है, तो इस लिए किसी भी प्रकार का प्रशाद आपको खरिद पड़ता है तो अभी हम लोग के दर्शन हो चुके हैं सीडी साइं मंदिर के लेकिन यहां पे दिक्कत किया है कि बाहर से आप कुछ भी खरीद के ले जाते हैं तो मंदिर में आपको बिल्कुल भी चढ़ाने नहीं दिया जाता है गेट पर ही रखवा दिया जाता है तो आप कि यहां आ रहें दर्शन करने जा रहें तो कुछ भी बाहर से खरीद के लिए जाना मंदिर के अंदर सही नहीं है कि कुछ ले जाने देंगे नहीं आपको तो क्या पैसे वेश्ट होंगे तो अभी साइं बाबा के दर्शन करने के बाद हम लोग चलने भारत की सबसे बड़ भी जा सकते हैं और जो निशुल को बसे चलती हैं वो बसे भी आपको मंदर के बाहर से मिल जाती है जो साइं प्रशाद आले तक आपको ड्रॉप कर देती इसके लावा मंदर के पास से बहुत सारे आटो वाले खड़े रहते हैं जो 15 15 रुपए लेते हैं आप से और शाइं भूजन कर सकते हैं तो अभी हम लोग फ्री वाले लाइन में लग चुके हैं करीब 15 से 20 मर में हम लोग का फ्री भूजन का टोकन मिल चुका है और हम लोग चल रहे हैं अंदर बैठ के में बैठ के में बैठ के मतलब जहां पे बैठ के सभी बगत भूजन ग्रहन करते हैं तो पहते हैं सेडी साही प्रसादाले की रसोई की सरवात 19 सदी में हुई थी लोगों की मानता है कि अपने समय में साही बाबा खुद चक्की पे गेहू का आटा पीस के रसोई चलाते थे अब समय के साथ ये दुनिया की सबसे बड़े रसोईयों में से एक है यहां पे परड़े लगबग 35,000 से 40,000 लोग खाना खाते हैं और कभी कभी इस्पेशल जब कोई तेवहार पड़ता है तो ये संख्या एक लाख लोगों तक भी पहुँच जाते हैं इसके अलावा सेडी साइफ पहुचने वाले भक्तों के लिए यहां पे 5 रुपए में नाश्थे का पकट भी अविलिबल कराया जाता है जो की सुबह 08 बज़े से लेकर 10 बज़े के बीच में वितरत किया जाता है तो आप यहां 5 रुपए में नास्ते का पैकर भी प्राप्त कर सकते हैं अब अगर बात करें सिर्डी साई में आपका कितना खर्च आने वाला है तो सिर्डी पहुँचने के बाद आप 1000 रुपए में बहुत अच्छे सा सिर्डी विजिट कर सकते आपको बहुत कम खर्च में रूम मिल जाता है खाना भी आपको फ्री में लगभग मिल जाता है पानी की बुतल यहां 5 रुपए 10 रुपए चाए 2 रुपए काफी 3 रुपए मिल जाती है तो बहुत ही सस्ता है सिर्डी गोबना सिर्डी पहुशने के बाद अगर आप बात करना आप कहां और जा सकते हैं तो यहां पहुशने के बाद आप यहां से बांबे जा सकते हैं जो 2500-300 कुलिम्टर के आस पास है आप तरंबकेशोर जा सकते हैं इसके अलावा आप सनी शिगनापूर भी जा सकते हैं जिते भी बक्त सेडी जाते हैं वो सिगनापूर भी जाते हैं तो आप सिगनापूर जाके भी दर्शन कर सकते हैं तो दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही कैसा लगा आज का हमारा ये वीडियो कमेंट बताया जो अगर सेडी आप जाना चाहते हैं आपको कोई सवाल है सेडी को लेकर तो कमेंट में कमेंट कर सकते हैं आपको रिस्पांस तुरन दिया जाएगा और अगर अभी तक आपन प्रेस्ट बलाइक इफ